अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अपने नेक्स्ट वीडियो क्लिप में रिवीजन की गर्ज से मिड टर्म से पहले थोड़े से और फॉर्मेट्स हम एफए के डिस्कस करना चाहेंगे ताकि आप लोगों को तैयारी में आसानी हो। अब ये आपके पास लैंग्वेज है, the language has length four and start and end with different letters. अब देखें इसमें जो ग्रामर है इसमें आपके पास जो रूल्स बताए गए हैं वो दो हैं। लेंथ फोर लाजमी होनी चाहिए और स्टार्ट एंड डिफरेंट लेटर पे हो। तो लेंथ फोर को हम कभी भी लूप में रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो हमें डायरेक्ट पूरे का पूरा फोर लेंथ का पाथ देना पड़ेगा। तो इसके लिए हम डायरेक्ट ट्रांजिशंस कर रहे हैं सारे के सारे। ये फाइनल स्टेट बनाई है मैंने। ये आपके पास अगर स्टार्ट ए से हो रहा है तो ए बी, उसके बाद दरमियान में कुछ भी आता रहे, फिर ए बी दरमियान में कुछ भी आता रहे। अगर ए से स्टार्ट हुआ था तो उसे बी पे एंड होना चाहिए, और इसी तरह अगर बी से स्टार्ट हुआ था तो उसे ए पे एंड होना चाहिए। लेंथ फोर ही बन रही है, और उसके बाद ए या बी कुछ भी आता है तो हम डेड स्टेट पे आएंगे। और अगर आपके पास ए से स्टार्ट होके ए पे एंड नहीं, ए, ए बी पे एंड नहीं होता तो उस सूरत में ए पे एंड होता है तो उसका मतलब है कि तब भी हम डेड स्टेट पे जाएंगे। ठीक हो गया। और इसी तरह अगर बी से स्टार्ट होके वो ए पे एंड नहीं होता तो फिर बी पे एंड होता है, तब भी हम डेड स्टेट पे जाएंगे, क्योंकि हमारी लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट्स मीट नहीं होती। स्टार्ट और एंड उसने डिफरेंट लेटर पे होना है। ये आपके पास at least at most structure था, कम से कम इतने ए हों, ज्यादा से ज्यादा इतने बी हों, इस टाइप का at least and at most structure. तो at least at most structure में हम ये बड़ा जबरदस्त किस्म का ये चीज डील कर लेते हैं। आ, तो इसमें आप ये देख लें कि ये एफ ए बनी हुई है। उम्मीद करता हूँ ये भी आपको जो है समझ आ गई होगी। देखिए कम से कम at least two A's and at least two B's थे ना, तो कम से कम दो ए और दो बी। एटलीस्ट स्ट्रक्चर और एटमोस्ट स्ट्रक्चर में हम हमेशा नेट बनाएंगे, पूरी की पूरी एज और बीज पूरे करेंगे। अब आपके पास ये किसी भी पाथ से होके फाइनल स्टेट तक पहुंच सकता है। पहले ए करो फिर बी फिर ए फिर बी, या फिर पहले ए करो फिर डबल बी करो फिर ए करो, या पहले दोनों बी अकर हो जाएं फिर दोनों ए अकर हो जाएं, या पहले दोनों ए अकर हो जाएं फिर दोनों बी अकर हो जाएं, या एक बी अकर हो फिर डबल ए अकर हो फिर बी अकर हो, फिर बी, या फिर पहले बी फिर ए फिर बी और फिर ए अकर हो जाए। इस तरह कुछ भी हो सकता है। ये सारे सारे ऑल पॉसिबल पाथ्स बन रहे हैं आपके पास इनिशियल से फाइनल तक के।
उम्मीद करता हूं आपको यहां तक भी समझ आ गया होगा। एटलीस्ट टू एज और टू बीज, पहले था at least two A's and two B's, अब या तो दो ए या दो बी हो, और कर दी है दरमियान में। सिर्फ और करने से ये वाली फाइनल स्टेट्स जो हैं ये भी इसमें, ये भी जो इनिशियल स्टेट्स थी अब ये भी फाइनल में शामिल हो गई। ये आपके पास लाइन जो है आपके पास एटलीस्ट टू एज की शर्त पूरी कर रही है। ये वाली लाइन को देखें तो एटलीस्ट टू बीज की शर्त पूरी कर रही है वो, ठीक हो गया। और ये देखें अब आपके पास ये स्ट्रक्चर जो है at least even number of A's and even number of B's and odd number of C's. Even A's, ये इनिशियल स्टेट है अगर, तो इवन ए आपके पास यहीं पे वापस आएगा। मींस ये नीचे आपके पास ये चार स्टेट्स जो हैं ये आपके पास अगर आप गौर से देखें तो इसमें आपके पास नीचे वाली चार स्टेट्स में इवन सीज होंगे, ऊपर वाली चार स्टेट्स में ऑड सीज होंगे। सेम इन चार स्टेट्स में आपके पास जो है ये इवन बी होंगे, इवन ए होंगे, और इन चार स्टेट्स में जो है ये आपके पास ऑड ए होंगे। इसी तरह आपके पास इन चार स्टेट्स में ऑड बी होंगे और ऊपर वाली चार स्टेट्स में इवन बी होंगे। तो अब ये पूरे के पूरे जो हैं ये मैंने डायमेंशंस फिक्स की थी, अगर आपको याद हो कि जब भी हॉरिजॉन्टल मूवमेंट होगी, मैं टू हो या फ्रो हो, टू फ्रो मूवमेंट में हॉरिजॉन्टल जो है ये आपके पास मैं ए की ट्रांजिशन करूंगा। ए जा रहा है, ए आपके पास ट्रांजिशन हो रही है और ए ही आपके पास वापस ट्रांजिशन में हो रहा है, आपके पास यूज हो रहा है। सेम वर्टिकल मूवमेंट जो थी इसमें सारे के सारे ये देख लें, ये वर्टिकल मूवमेंट्स हैं, ये वर्टिकल मूवमेंट्स हैं, ये हैं और ये हैं, ये चारों के चारों आपके वर्टिकल मूवमेंट्स में हम हमेशा जो है वो बी का यूज करेंगे। फिर आपके पास हॉरिजॉन्टल भी देख ली, वर्टिकल भी देख ली, और फिर ये आपके पास तीसरी जो मूवमेंट आपके पास तीसरी डायरेक्शन में जो है उसके अलावा वो सारी की सारी मूवमेंट्स जो हैं वो सी के लिए रखी गई हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये स्ट्रक्चर समझ आ गया होगा। ये even A and even B जैसा ही है, बस इसमें क्योंकि एक सिंबल और ऐड हुआ सी, तो डेट्स वाई हमें ये आपके पास ऐसा बनाना पड़ा है। ओके, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की जानिब। हमारी जो आपके पास नेक्स्ट एफ ए है, the language which contain exact one double letter. अब ये देखें एग्जैक्ट वन डबल लेटर में अगर आप गौर से देखें तो ये इनिशियल स्टेट, ये डबल ए के ऊपर मैंने मैंने फाइनल स्टेट बनाई है और डबल बी के ऊपर भी फाइनल स्टेट बनाई है। मैंने आपको क्या बताया था, बेसिक स्ट्रक्चर पहले खड़ा कर लें, बाकी सारी की सारी एफ ए जो होगी वो उसके गिर्द बुनी जाएगी। अब ये भी तो हो सकता था कि ए के ए के बाद बी आ जाता, तो इस ए के बाद जब बी आया है तो इसका मतलब मैं फाइनल स्टेट में तो नहीं जा सकता, फिर मैं एक और नॉन फाइनल स्टेट बना ली, ये B A B A B A, लेकिन अब ये है कि उसमें आपके पास डबल बी भी आ सकता है, तो ये एक बी और ये दूसरा बी इधर फाइनल स्टेट तक आ जाएगा। तो इसी तरह जिस तरह आपके पास ये डबल बी अकर हो गया, उसके बाद फिर ए बी ए बी की गर्दान स्टार्ट हो जाएगी, और अगर आपके पास बी के बाद दोबारा बी आता है तो इसका मतलब जो है वो डेड स्टेट में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ तक पहुंचेंगे ही तब जब डबल बी अकर हो चुका होगा। तो ये स्टेट डबल बी के लिए, ये स्टेट डबल ए के लिए, और ये आपके पास जो स्टेट है डबल लेटर तो अकर हो गया, लेकिन उसके साथ कोई आपके पास कोई और सिंगल लेटर भी अटैच हुआ हुआ है, तो डबल बी के साथ अगर ए अटैच हो जाता है, और ये वाली स्टेट है आपके पास अगर डबल ए के साथ बी अटैच होता है तो आपके पास एंड पे अगर बी अटैच होता है तो containing double letter containing double A but end on B, ये वाली स्टेट है। और इसी तरह containing double B but end on A, ये वाली स्टेट है आपके पास। उम्मीद करता हूं आपको यहां तक चीजें समझ आ गई होंगी। एफ एस को हमने बड़ा एक्सटेंसिव डिस्कस किया और तकरीबन जितनी हमारे पास पॉसिबल एग्जांपल्स थी हमने सारी की सारी डिस्कस कर ली है। अब हम आपके पास एफ ए ऑपरेशंस की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। एफ ए ऑपरेशंस हमारे पास हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में, तो आए हम नेक्स्ट लेक्चर्स की तरफ चलते हैं। एक तो आपके पास है एन एफ ए और दूसरा आपके पास conversion from N F A to F A. तो एन एफ ए में हमने सिर्फ ये बताया था कि हर एफ ए जो होती है वो एन एफ ए भी होती है। तो सिर्फ इसमें फर्क ये था कि एन एफ ए की कंडीशन जो थी वो ज्यादा रिलैक्स थी। एन एफ ए आपके पास जो है वो आपके पास हर स्टेट पे पाबंद नहीं था हर लेटर की ट्रांजिशन देने के लिए। और इस सूरत में भी पाबंद नहीं था कि आपके पास वो हर स्टेट पे वो हर लेटर की एक ही ट्रांजिशन दे। लाइक आपके पास the language end on A के लिए ये जो बना हुआ आपके पास, ये एक ही ट्रांजिशन आपके पास इस लूप में भी हो रही है और एक ही ट्रांजिशन आगे भी जा रही है। तो ये एन एफ ए है। और लेकिन अगर मैं कहूँ एंड ऑन ए के लिए मैंने ये बनाई है तो ये भी गलत नहीं है, ये भी बिल्कुल ठीक है। हालांकि ये एफ ए है क्योंकि एफ ए की तमाम कंडीशंस को पूरा कर रही है। अच्छा, अब अगर आपके पास एन एफ ए बना लेते हैं आप, अब इस तरह language end having words double A double B, सिर्फ डबल ए के लिए बनाया, डबल बी के लिए बनाया। इस स्टेट में तो ए और बी दोनों की ट्रांजिशंस हैं, इस स्टेट में बी की ट्रांजिशन मिस, इस स्टेट में ए की ट्रांजिशन मिस हुई हुई है, तो लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता, ये एन एफ ए है। ठीक है, तो अब हम आ जाते हैं इसके ऑपरेशंस की तरफ कि N F A to F A conversion हम कैसे करते हैं। सिंपल सी बात है कि आपके पास जो एन एफ ए गिवन होगी, आप इसको सामने रखते हुए N F A to F A conversion के लिए एक ट्रांजिशन टेबल बनाएंगे। ये देखें, अब आपके पास इनिशियल स्टेट इसमें कौन सी होगी, जो इनिशियल स्टेट है आपके पास वो वही रहेगी। तो वन को इनिशियल स्टेट रखा क्यू नॉट। अब वन में हमने ए भी देना है और बी भी देना है। ए देने के लिए हमारे पास हम कहां पे जा रहे हैं, टू पे। तो बी देने के लिए हम कहां पे जा रहे हैं, यहां से थ्री पे। हमने हर स्टेट इनिशियल स्टेट के बाद हर जो नया सेट बनता जाएगा उसे नई स्टेट का नाम दे देना है और उसे ए और बी के लिए डिस्कस करना है कि हम कहां पे जाते हैं। अब जिस तरह आपके पास क्यू नॉट में जब बी दिया आपके पास, क्यू नॉट में आपके पास सेट वन था सिर्फ, तो स्टेट वन है आपके पास में बी दिया तो हम थ्री पे चले गए, तो ये थ्री एक न्यू सेट है और जो टू है वो भी एक न्यू सेट था, तो टू और थ्री दोनों आपके पास क्यू नॉट के बाद क्यू वन और क्यू टू बना लिए। लेकिन अगर टू को देखें तो इसमें जब मैंने बी की डिस्कशन की है तो देखें आपके पास टू में जब बी दिया गया है तो उस सूरत में हमारे पास दो रास्ते हैं, टू से टू पे वापसी भी हो सकती है और टू से फोर पे भी जा सकता है। तो टू एंड फोर ये दो ऑप्शन सामने आ गई हैं। अब इस स्टेट को जब डिस्कस करेंगे तो आपके पास क्यू थ्री को ये मेनली चीज डिस्कस करने वाली है इसमें, बाकी आप उसी तरह ही जो है स्मूथली डिस्कस करते रहेंगे। टू में आपके पास ए दिया जाए तो आप इसमें टू टू के लिए भी डिस्कस करेंगे और फोर के लिए भी डिस्कस करेंगे। तो टू में ए दिया जाए तो हम टू पे ही रहते हैं और फोर में ए दिया जाए तो फोर पे रहते हैं, तो टू फोर से टू फोर पे ही रहेंगे। मैंने टू को भी डिस्कस किया, मैंने फोर को भी डिस्कस किया। इसी तरह अगर बी को देखा जाए तो आपके पास मैं कहता हूं कि टू में अगर बी दिया जाए तो टू में बी दिया जाए तब भी टू और फोर दोनों आएंगे, और फोर में बी दिया जाए तो सिर्फ फोर, तो आपके पास टू फोर से टू फोर पर ही रहेंगे।
इसी तरह आपके पास जो थ्री फोर है, उसको भी उसी तरह डिस्कस करेंगे, ये थ्री फोर थ्री फोर पे ही रहेंगे। अब आपके पास क्योंकि नई स्टेट और नहीं बनी है तो अब यही आपके पास ये स्टेट्स जो हैं क्यू नॉट से क्यू फोर तक, यही as a final state declare हो जाएंगी। और हम फाइनल स्टेट हम उसको कहेंगे जिसमें आपके पास हमारी एन एफ ए की फाइनल स्टेट पाई जाएगी। तो क्यू थ्री और क्यू फोर में सिर्फ फोर पाया जा रहा है, that's why ये दोनों as a final state declare हो गई। तो ये आपके पास बनी है, आपके पास जो एफ ए है इसकी। इस ट्रांजिशन टेबल को देखते हुए क्यू नॉट में ए दिया तो क्यू वन, क्यू नॉट में ए दिया तो क्यू वन, क्यू नॉट में बी दिया तो क्यू टू, क्यू नॉट में बी दिया तो क्यू टू। इसी तरह ही आप इस ट्रांजिशन टेबल को पढ़ते हुए सारी की सारी स्टेट्स को बना लेंगे। ये आपके पास छोटा सा इंट्रोडक्शन था N F A to F A conversion का। हम अब आगे नेक्स्ट ऑपरेशंस देखते हैं अपने नेक्स्ट लास्ट वीक एट में। अब है conversion from F A to R E और F A one union F A two. F A to R E के हमने कुछ रूल्स बताए हुए थे। F A to R E conversion के दौरान हमने रूल वन बताया था कि आपके पास कब जब भी इनिशियल स्टेट में कोई इनवर्ड इनवर्ड ट्रांजिशन आ रही हो, चाहे वो लूप हो चाहे वो आपके पास ऐसे भी आ रहा है जैसे क्योंकि मैंने रेड में शो किया है, ये वन की इनवर्ड ट्रांजिशन है। इनिशियल स्टेट में जब भी इनवर्ड ट्रांजिशन आएगी तो आप इनिशियल से इनिशियल का स्टेटस वापस ले लेंगे और वहां से एक delta transition previous initial state की तरफ दे देंगे। रूल टू आपके पास जो है वो ये कह रहा है कि अगर आपके पास फाइनल स्टेट से कोई आउटवर्ड जा रहा है जो कि मस्ट जाएगा, तो आप उस फाइनल स्टेट से उसका स्टेटस वापस लेंगे और जितने भी फाइनल स्टेट्स हैं उनके लिए एक नई फाइनल स्टेट डिजाइन करेंगे। इन दोनों के लिए एक नई फाइनल स्टेट ये डिजाइन की गई और प्रीवियस फाइनल स्टेट से एक डेल्टा ट्रांजिशन आप लोग जो है नई फाइनल ट्रांजिशन की तरफ कर देंगे और वो प्रीवियस फाइनल स्टेट से उनको उनसे फाइनल का स्टेटस वापस ले लेंगे। अब रूल थ्री के मुताबिक अगर मल्टीपल आपके पास जो ट्रांजिशंस हैं वो एक ही स्टेट पे की तरफ, एक ही स्टेट से एक ही स्टेट की तरफ हो रही हो तो उनमें हम प्लस लगा दिया करते हैं। अब ये लूप भी एक ही स्टेट से एक ही स्टेट की तरफ जा रही है ट्रांजिशन, इस स्टेट से इसी स्टेट की तरफ वापस आ रहा है ए बी और बी बी, तो इसको मैं लिखूंगा ए प्लस बी। इसी तरह आपके पास रूल फोर जो है ये भी पिछले रूल की ही एक्सटेंशन है। वन स्टेट से टू स्टेट की तरफ दो ट्रांजिशन हो रही हैं, ए की बी और बी की बी, तो हम इसको भी ए प्लस बी की सूरत लिख सकते हैं। रूल फाइव हमें कहता है कि आपके पास अगर वन से थ्री की तरफ आपके पास वाया स्टेट टू कोई ट्रांजिशन हो रही है और इन पे अब कोई रेगुलर एक्सप्रेशन पाए जा रहे हैं। याद रखें कि आपके पास जैसे जैसे हम बाईपास थ्योरम यूज करते रहेंगे वैसे वैसे एजेस जो हैं उन पे लेटर्स की बजाय आहिस्ता आहिस्ता रेगुलर एक्सप्रेशन लेना शुरू कर देंगे। ए प्लस बी अब ये कोई लेटर नहीं है। ए प्लस बी एक रेगुलर एक्सप्रेशन है। तो इसलिए इसको जेनेरिक फॉर्म में इधर R1, R2 और R3 regular expression one regular expression two और रेगुलर एक्सप्रेशन थ्री की नोटेशन दी गई है। तो अब हम जो है इसको फर्दर क्या देख सकते हैं कि वन से थ्री पे जाते हुए वाया टू हमने क्या ट्रांजिशन की होंगी। हम कर सकते हैं R1 user इधर मल्टीपल यूज़ कर सकता है, चाहे यूज़ करे चाहे यूज़ ना करे। तो ये are to steric किया है दरमियान में और उसके बाद टू से थ्री की तरफ़ आर थ्री. इसका मतलब वन से थ्री की तरफ़ जाते हुए हमने R one R two star और आर थ्री को यूटिलाइज किया है। इसी तरह हमें हमारे पास जो रूल सिक्स है, रूल सिक्स में हमने क्या कहा है, रूल सिक्स में हमने ये कहा कि आपके पास जो भी स्टेट रिमूव की जाएगी उसकी ऑल पॉसिबल ट्रांजिशंस जो हैं वो हम जो है वो देंगे। अब टू जिन जिन ट्रांजिशन में एंटरटेन कर रहा था, टू को खत्म करना चाह रहे हैं हम, तो उस सूरत में हम क्या लिखेंगे, आपके पास देखेंगे हम इनवर्ड एज कितने हैं। इनवर्ड एज इसका सिर्फ़ वो कंसिडर होगा जो कि लूप के अलावा है और टू की तरफ़ है, तो आर वन और आर फोर ये दोनों इनवर्ड एज कहलाएँगे आपके। ये देखें आर वन और आर फोर ये दोनों इनवर्ड और रेड में मैंने आउटवर्ड शो किया है। लूप ना इनवर्ड में शो होगा ना आउटवर्ड में शो होगा। तो अब इसको देखें तो टोटल कितने पास हमें टू के रिमूव करने पर देने होंगे। तो पहला पाथ हमारे पास ये आपके पास ये अगर आर वन इनपुट ली जाए तो आर थ्री आउटपुट हो सकती है, और अगर आर फोर इनपुट ली जाए तो आर थ्री आउटपुट हो सकती है। तो उस सूरत में टोटल हमें दो ही पाथ देने हैं, <clears throat> जो कि आपके पास दो input inward edges, two cross एक outward edge, two cross one, total दो पाथ्स को हम एंटरटेन कर रहे हैं। तो पहला पाथ क्या होगा, R one R three, one से थ्री की जानब R one R two star और आर थ्री, उसके बाद थ्री से थ्री की जानब जो बनेगा R four R two star R three. ये देखें तो इसको हम लिख सकते हैं R one R two star R one R two star R three और दूसरा थ्री से थ्री की जानिब R four R two star R three, R four R two star R three. ये आपके पास ये दोनों इसके पास एंटरटेन किए गए हैं। अब इसी तरह एक छोटी सी एग्जांपल जो है वो इसकी F A to R E conversion की, उस पर हमने ये सारे के सारे अब रूल्स ही अप्लाई किए हैं। तो अब दो ऑपरेशन रह गए हैं हमारे सिर्फ रिवीजन में, एक हमारे F A to R E conversion की एग्जांपल है और उसके बाद हम देखना है कि यूनियन कैसे ली जाती है दो एफ एज की। तो अब हम इसको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। उम्मीद करता हूं यहां तक चीजें आपको समझ आ गई होंगी। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज।